जय हिंद, वणक्कम, सत श्री अकाल, नमस्कार। Welcome to Sonu Army Classes. Student, जैसे कि हम हर हफ्ते आप लोगों के लिए केमिस्ट्री का एक नया टॉपिक लेकर आते हैं, तो इस हफ्ते भी केमिस्ट्री का एक नया टॉपिक आज हम पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है oxidation एंड reduction, यानी कि ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रिया। इसके पहले भी हम एक और केमिस्ट्री की प्रीवियस वीक में क्लास कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें हमने केमिकल रिएक्शन पढ़ा था, जिसमें टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस हमने करे थे। और वो जो क्वेश्चन है, अगर आपने अभी तक नहीं किए, क्लास आपने केमिकल रिएक्शन के अटेंड नहीं करी है, तो उसको अटेंड कर लीजिएगा। उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। और इसके अलावा आप चैनल की प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं, जिसमें आपको physics, chemistry, biology, math, GK सभी की topic wise, subject wise class available आप लोगों के लिए है। आप जब चाहे उसको पढ़ सकते हैं। तो उन्हीं टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस में से एक टाइप था रेडॉक्स रिएक्शन, oxidation reduction, जो कि आज हम इस क्लास में कवर करने वाले हैं। स्टूडेंट, आज की जो क्लास है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। तो आपको इस क्लास में क्या बेनिफिट मिलेगा वो क्लास कंप्लीट अटेंड करिएगा, तब आपको पता चल जाएगा। और स्टूडेंट, अगर आपको आज की क्लास पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा कि क्लास आपको कैसी लगी। तो चलिए, आज की जो क्लास है about the oxidation and reduction, यानी कि ऑक्सीकरण और अपचयन, वो हम स्टार्ट करते हैं। चलिए स्टूडेंट, तो oxidation और reduction क्या होता है सबसे पहले हम देख लेते हैं। oxidation के बारे में अगर मैं बात करूं कि oxidation यानी कि ऑक्सीकरण क्या होता है, पहले वो हम डिस्कस कर लेते हैं, फिर क्वेश्चन करेंगे। तो क्या होता है ऑक्सीकरण, तो वन बाय वन हम एक एक पॉइंट डिस्कस करते जाएंगे, क्योंकि oxidation के लिए बहुत सारी कंडीशन होती है। तो पहली कंडीशन ये होती है स्टूडेंट कि एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, यानी कि ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाता है स्टूडेंट, ऑक्सीकरण कहलाता। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट करते जाइए। ऑक्सीजन अगर जुड़ जाएगी रिएक्शन में तो क्या होगा, ऑक्सीकरण होगा। चलिए अब हम एक क्वेश्चन कर लेते हैं जिससे आपका ये जो एडिशन ऑफ ऑक्सीजन का डाउट है वो क्लियर हो जाए। क्वेश्चन दिया गया है, निम्न अभिक्रिया में से किस पदार्थ का ऑक्सीकरण हो रहा है, which substance is being oxidise in the following reaction. तो हमें रिएक्शन दी है, मैग्नीशियम ऑक्साइड है स्टूडेंट, कार्बन मोनोऑक्साइड से रिएक्शन के मैग्नीशियम बन रहा है प्लस कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर क्रिएट हो रही है। तो देखिए यहाँ पर इसके साथ भी ऑक्सीजन है, अब यहाँ क्या है, ऑक्सीजन नहीं है, that means यहाँ से ऑक्सीजन क्या हो गई है, रिमूव हो गई है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन हो गया। और यहाँ कार्बन मोनोऑक्साइड था, लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ यहाँ की ऑक्सीजन ऐड हो गई है। तो क्या हुआ यहाँ पर, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन का एडिशन हमने अभी पढ़ा कि ऑक्सीजन का जुड़ना क्या होता है, oxidation यानी कि ऑक्सीकरण होता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है स्टूडेंट, oxidation हो रहा है। लेकिन अगर ऑक्सीजन रिमूव होती है तो उसे क्या कहते हैं, reduction यानी कि अपचयन। तो यहाँ पर अपचयन जो है उसकी परिभाषा भी आपको साथ साथ लर्न हो जाएगी। सिर्फ आप oxidation को याद कर लोगे और उसका जस्ट अपोजिट कर दोगे तो यहाँ पर reduction भी आपको पता चल जाएगा। तो रिएक्शन में oxidation और अपचयन यानी कि ऑक्सीकरण और अपचयन पता करना बहुत इजी है। पहली कंडीशन आप याद रखिए, ऑक्सीजन का जुड़ना और हटना। तो यहाँ पर एडिशन हो रहा है ऑक्सीजन का किसमें, कार्बन मोनोऑक्साइड में। तो कार्बन मोनोऑक्साइड का यहाँ पर क्या हो रहा है, oxidation यानी कि ऑक्सीकरण हो रहा है। तो क्वेश्चन में पूछा है कि किस पदार्थ का ऑक्सीकरण हो रहा है, तो oxidation कहाँ पर हो रहा है, यहाँ पर हो रहा है, कार्बन मोनोऑक्साइड का हो रहा है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड क्रिएट कर रही है। तो इन सभी में से क्या राइट आंसर होगा, कार्बन मोनोऑक्साइड का क्या हो रहा है, oxidation, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, ऐड हो रही है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जुड़ रही है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये प्रॉपर्टी है एक ऑक्सीकरण की। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि उपरोक्त अभिक्रिया, तो हमने जो अभिक्रिया देखी कौन सी, magnesium oxide plus carbon monoxide से मैग्नीशियम बन रहा था और यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड क्रिएट हो रही थी। तो ये जो रिएक्शन है इसमें ऑक्सीकारक और अपचायक, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हमें पता है oxidation कहाँ पर हो रहा है स्टूडेंट, यहाँ पर तो reduction हो रहा है, है ना, यानी कि अपचयन हो रहा है। और यहाँ पर क्या हो रहा है स्टूडेंट, oxidation यानी कि ऑक्सीकरण हो रहा है। अब ऑक्सीकारक और अपचायक क्या होते हैं पहले मैं आपको वो बता दूं। तो ऑक्सीकारक वे होते हैं, दो substance are known as oxidizing agent which perform reduction, and अपचायक, अपचायक वे पदार्थ होते हैं जो क्या करते हैं, ऑक्सीकरण करवाते हैं। That substance known as reducing agent which perform oxidation. तो जहाँ पर oxidation होता है वहाँ पर आपको रिड्यूसिंग एजेंट मिलेंगे यानी कि अपचायक मिलेंगे, और जहाँ पर reduction हो रहा है वहाँ पर आपको ऑक्सीकारक मिलेंगे यानी कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मिलेंगे। तो ध्यान रखिएगा, अपोजिट करना है आपको, ऑक्सीकारक और अपचायक पता करने के लिए oxidation और reduction पता करना होगा।
oxidation reduction पता कर लोगे तो इनके जस्ट अपोजिट कर लोगे। जहाँ पर oxidation हो रहा है, दो substance which perform oxidation known as reducing agent. तो ऑक्सीकारक और अपचायक यानी कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग रिड्यूसिंग एजेंट पता करना बहुत इजी है। अब यहाँ पर हमारा जो है reduction कहाँ पर हो रहा है, वहाँ पर मिलेगा आपको क्या, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो reduction किसका हो रहा है स्टूडेंट, मैग्नीशियम ऑक्साइड का। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्यों? क्योंकि ये क्या कर रहा है, oxidation में हेल्प कर रहा है। किसकी, कार्बन मोनोऑक्साइड की। कार्बन मोनोऑक्साइड को ऑक्सीजन किसने प्रोवाइड करी है, मैग्नीशियम ऑक्साइड में। इस तरह से भी आप इसको लर्न कर सकते हो, पर इसको याद करने का, लर्न करने का बेस्ट ऑप्शन यही है कि oxidation reduction पता करिए। तो जहाँ पर oxidation होगा वहाँ पर आपको रिड्यूसिंग एजेंट मिलेगा और जहाँ पर reduction होगा वहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो यहाँ मिल गया हमें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अब हमें पता करना है क्या, रिड्यूसिंग एजेंट यानी कि अपचायक। तो ये कहाँ पर होगा, तो carbon monoxide is the reducing agent. Why? Because it perform oxidation. ये oxidation में हेल्प कर रहा है, oxidation हो रहा है, वहाँ पर आपको रिड्यूसिंग एजेंट मिलेगा। तो सबसे पहले ऑक्सीकारक और अपचायक कौन होंगे, magnesium oxide and carbon monoxide. तो ध्यान रखिएगा, बहुत इजी कंसेप्ट है। दो चार क्वेश्चन की और आप इसी तरह के क्वेश्चंस आपकी नोट, आपकी जो बुक है जिससे आप पढ़ रहे हो उससे प्रैक्टिस करिए, तो ये जो कंसेप्ट है बहुत अच्छे से आपका क्लियर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट अबाउट oxidation. अभी हमने oxidation की बात करी, ऐड हो गई ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का एडिशन oxidation हो गया, first point. Second point oxidation का ये है रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का त्याग या निकलना। हाइड्रोजन अगर निकल जाती है, रिमूव हो जाती है, तो दैट मीन्स oxidation हो रहा है। चलिए एक क्वेश्चन कर लेते हैं हम, जिससे आपको अच्छे से समझ में आए कि किस तरह से रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन में oxidation परफॉर्म होता है। क्वेश्चन दिया गया है, निम्न अभिक्रिया में से किस पदार्थ का ऑक्सीकरण हो रहा है, which substance is being oxidise in the following reaction. तो आपको रिएक्शन दी है H two S hydrogen sulphide bromine two H B R plus S. ठीक है, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, हाइड्रोजन सल्फाइड जो था, हाइड्रोजन सल्फाइड से यहाँ पर क्या हो गई, हाइड्रोजन गैस रिमूव हो गई है और सल्फर अकेला बच गया है। तो यहाँ पर क्या हुआ स्टूडेंट, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन यानी कि हाइड्रोजन का निकलना, किसका, हाइड्रोजन का, वो क्या होता है, oxidation यानी कि ऑक्सीकरण। तो यहाँ पर ऑक्सीकरण हो रहा है क्योंकि हाइड्रोजन गैस निकल गई है।
अगर किसी इक्वेशन में आपको हाइड्रोजन मिले, ऑक्सीजन ना मिले, तो फिर आपको पता क्या करना है कि हाइड्रोजन रिमूव हो रही है कि नहीं हो रही है। और यहाँ पर क्या हो गया है, इसका reduction हो गया है because of add हो गई यहाँ पर क्या, हाइड्रोजन। तो ये oxidation हुआ और ये reduction हुआ। क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन सा सब्सटेंस है जो ऑक्सीडाइज हो रहा है, जिसका oxidation हो रहा है। तो हाइड्रोजन सल्फाइड क्या हो रहा है, oxidation हो रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें से hydrogen remove, because it removes hydrogen. तो तो यहाँ पर क्या परफॉर्म हो रहा है, oxidation. तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए। चलिए एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। उपरोक्त अभिक्रिया में ऑक्सीकारक और अपचायक, oxidising agent and reducing agent in the above equation. तो अबाव इक्वेशन क्या थी हमारी, H two S plus B R two और टू एच बी आर। यहाँ पर उन्होंने पूछा है कि ऑक्सीकारक और अपचायक, oxidash oxidising agent and reducing agent. तो यहाँ पर क्या परफॉर्म हो रहा है, oxidation यानी कि ऑक्सीकरण। तो जहाँ पर ऑक्सीकरण होता है स्टूडेंट, वहाँ पर क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट यहाँ मिलेगा आपको। तो रिड्यूसिंग एजेंट क्या हुआ, ये। और जहाँ पर reduction परफॉर्म हो रहा है, यहाँ पर क्या है, reduction यानी कि अपचयन। यहाँ पर आपको क्या मिलता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ठीक है, तो यहाँ पर क्या पूछा है, ऑक्सीकारक और अपचायक। तो ऑक्सीकारक क्या है, बी आर टू, और अपचायक क्या है, एच टू एस। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा क्या हुआ, एच टू एस तो ऑक्सीकारक है और बी आर टू क्या है, अपचायक है। तो राइट आंसर क्या होगा, अगर एक और ऑप्शन यहाँ पर डाल देते हैं हम, तो ए एंड बी। ठीक है, यहाँ पर ये मिसप्रिंट हो गए हैं ऑप्शन। बाकी आंसर क्या होगा, हाइड्रोजन सल्फाइड और ब्रोमीन। हाइड्रोजन सल्फाइड क्या होगा, ऑक्सीकारक होगा, रिड्यूसिंग एजेंट होगा, और बी आर टू यहाँ पर क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, ऑक्सीकारक होगा, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो स्टूडेंट यहाँ पर मैं आपका थोड़ा सा टाइम लेते हुए सोल्जर, नर्सिंग असिस्टेंट और अग्निवीर टेक्निकल के स्टूडेंट के लिए जो Sonu Army Classes एप्लीकेशन पर बैच चल रही है, फाउंडेशन बैच की बात कर रही हूँ, वो जो चल रही है उसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी, क्योंकि स्टूडेंट्स को इस बैच से रिलेटेड बहुत सारे डाउट्स रहते ही हैं। तो ये जो बैच है स्टूडेंट, इसमें आपको लो लेवल से हाई लेवल तक पढ़ाया जा रहा है। तीनों लेवल इसमें मेंटेन करें। अगर पेपर तीनों लेवल का आता है, लो लेवल, मीडियम लेवल और हाई लेवल, तो तीनों लेवल का पेपर आप इस क्लास के थ्रू अटेंड कर सकते हो। इसके अलावा वीडियो क्लासेस मिलेगी, तो ये वीडियो क्लासेस का ये फ़ायदा है कि आप डाउनलोड कर सकते हो क्लासेस को, जब आपको टाइम मिले तब आप क्लास को अटेंड कर सकते हो। इसके अलावा जो भी क्लास में पढ़ाया जा रहा है उसके कंप्लीट नोट्स मिलेंगे ताकि आप एग्जाम टाइम पर उनका रिवीजन भी कर सकते हो। इसके अलावा ये जो क्लासेस हैं इसकी वैलिडिटी एक साल तक रहने वाली है और प्रैक्टिस के लिए आपको Test series प्रोवाइड की गई है, जिससे आपकी जो ऑनलाइन एग्जाम, आजकल ऑनलाइन एग्जाम हो रही है, रिटर्न एग्जाम नहीं हो रहा है तो ऑनलाइन एग्जाम की भी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। इन्हीं Test series में आपको ओल्ड पेपर जो हैं प्रीवियस ईयर के जितने भी ओरिजिनल पेपर्स हैं वो भी मिल जाएंगे, दोनों के technical as well as nursing assistant, दोनों स्टूडेंट्स के लिए ओरिजिनल पेपर भी यहाँ पर आपको मिलेंगे इस Test series में, जिनके आप टेस्ट लगा सकते हो और एनालिसिस भी कर सकते हो कि किस टाइप के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के जो एग्जाम हुए हैं उसमें पूछे गए हैं। तो आपको ओल्ड पेपर कहीं और ढूंढने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यहीं पर आपको इसी बैच के अंतर्गत ओल्ड पेपर भी मिल जाएगी। और स्टूडेंट इस बैच की खास बात यह है कि आपको दोनों लैंग्वेज में प्रोवाइड की गई है, Hindi as well as English. Bilingual ये क्लासेस होने वाली हैं, तो मटेरियल आपको कंप्लीट मटेरियल दोनों लैंग्वेज में प्रोवाइड किया जाएगा। तो दोनों टाइप के जो स्टूडेंट हैं, Hindi medium as well as English medium, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बैच से। तो इस बैच में आपको सब कुछ एक ही जगह पर प्रोवाइड किया जा रहा है स्टूडेंट, कहीं और से आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बस आप बैच अटेंड करिए, क्लासेस अटेंड करिए, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए। और इसके अलावा अगर आपके पास बुक्स हैं तो आप बैच पढ़ने के बाद, क्लासेस अटेंड करने के बाद उन बे-, उन बुक्स से जो क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो भी एमसीक्यूज़ हैं, उनकी प्रैक्टिस भी कर सकते हो। फिर भी अगर इस बैच से रिलेटेड आपको कुछ भी डाउट हो तो डिस्प्ले हो रहे व्हाट्सएप नंबर पर आप क्वेरी कर सकते हो। तो स्टूडेंट इसी तरह से आपको सोल्जर Nursing Assistant की फाउंडेशन बैच प्रोवाइड की गई है, जिसमें biology, physics, chemistry, maths, GK deeply सब कुछ पढ़ाया जा रहा है पीडीएफ क्लासेस के साथ। और मैंने फुल आपको सपोर्ट कर रही हूँ इन क्लासेस में, फुल कोशिश कर रही हूँ कि आपको कहीं और से पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े, इन्हीं क्लासेस से आपका कंप्लीट सिलेबस हो जाए। ऐसे ही आपको Agniveer Technical की क्लासेस भी प्रोवाइड की गई है। इस बैच के अंतर्गत Agniveer Technical की बैच भी मिल जाएगी, जिसमें मैंने कोशिश करी है, मेरा एम है कि आप लोगों का पक्का सिलेक्शन हो ही हो। तो इस तरह से material, classes, PDF, test series आपको प्रोवाइड यहाँ पर की जा रही है। ये Test series यहाँ पर जो आपको मिल रही है, बैच कंप्लीट होने के बाद और भी ज़्यादा Test series प्रोवाइड की जाएगी, ताकि आप अपनी ऑनलाइन एग्जाम की प्रैक्टिस भी कर सको। तो ये जो बैच है ओवरऑल आप लोगों के लिए बेनिफिशियल ही होने वाली है, आपको फ़ायदा ही फ़ायदा मिलने वाला है। तो अगर आपने अभी तक ये बैच ज्वाइन नहीं किया है तो Sonu Army Classes application को डाउनलोड कर लीजिए। पेड कोर्स में आपको ये दोनों बैच Agniveer Technical और Nursing Assistant की मिल जाएगी, जिसमें आपको डेमो क्लासेस भी प्रोवाइड करी गई है। तो ये जो डेमो क्लासेस है बिल्कुल फ्री है, आप चेकआउट कीजिए किस तरह से पढ़ाया जा रहा है क्लासेस में, किस तरह से नोट्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो आपके बैच से रिलेटेड जो डाउट अगर और भी होंगे तो वो भी इस डेमो क्लासेस के बाद क्लियर हो जाएंगे। तो डेमो क्लासेस फ्री हैं, कोई आपका चार्ज नहीं लग रहा है। कम से कम डेमो क्लासेस को चेकआउट एक बार ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब हम हमारे टॉपिक पर स्विच करते हैं। चलिए एक इक्वेशन दे के रखी है और यहाँ पर पूछा है कि उपरोक्त अभिक्रिया में क्या हो रहा है, किसका oxidation हो रहा है और किसका reduction हो रहा है।
तो ये रिएक्शन अगर हम यहाँ पर लिखें, यहाँ पर ऑप्शन ये ए है, this one is B, this one C and this one is D. तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन को करने से पहले oxidation का एक और पॉइंट नोट कर लीजिए। oxidation में हम दो पॉइंट ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, addition of oxygen, removal of hydrogen. अब क्या है, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स, विद्युत ऋणात्मक तत्व का जुड़ना, इसको भी क्या बोलते हैं स्टूडेंट, oxidation बोलते हैं। तो क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट का ऐड होना, जुड़ना क्या होता है, oxidation होता है, reduction होता है, दोनों होता है, रेडॉक्स होता है, क्या होता है? तो oxidation होता है। ध्यान रखिएगा, ये इसका क्या है, थर्ड पॉइंट है, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट। अब कहाँ हो रहा है इस रिएक्शन को, इस क्वेश्चन को हम करते हैं। यहाँ पर S N C L two था, अब S N C L two से ये किस में कन्वर्ट हो गया, S N C L four में। तो यहाँ पर दो क्लोरीन थे, ये क्लोरीन क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, ध्यान रखिएगा। तो ये एक और ऐड हो गया, तो यहाँ पर क्या हो गया है, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट। तो इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट का एडिशन क्या होता है, oxidation यानी कि ऑक्सीकरण होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन अगर हम देखें, ऑप्शंस देख लेते हैं। सबसे पहले H G C L two क्या ऑक्सीकृत हो रहा है, क्या इसका oxidation हो रहा है? जी नहीं, इसका oxidation नहीं हो रहा है। यहाँ पर क्या H G two C L two का oxidation हो रहा है? H G C L two में जी नहीं। यहाँ इसके बाद S N C L two का ऑक्सीकरण हो रहा है या क्या S N C L two, जी हाँ, S N C L two का यहाँ पर oxidation हो रहा है क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट इसमें ऐड हो गया और S N C L four बन गया। नेक्स्ट ऑप्शन है S N C L four अपचयित हो रहा है क्या, गेट रिड्यूस्ड? जी नहीं, यहाँ पर इसका reduction हो रहा है, यहाँ पर reduction है। तो क्या S N C L four अपचयित हो रहा है, इसका reduction हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है क्या? नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा स्टूडेंट, oxidation किसका हो रहा है, S N C L four का। Option C is the right answer. इसका oxidation हो रहा है, वाई? बिकॉज इसमें एडिशन हो रहा है इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। रिएक्शन दिए हाइड्रोजन परऑक्साइड क्लोरीन के साथ रिएक्शन करके हाइड्रोक्लोरिक एसिड और ऑक्सीजन क्रिएट हो रही है। तो इस अभिक्रिया में एच टू ओ टू किस रूप में कार्य कर रहा है, in which form does hydrogen peroxide act in the reaction. तो रिएक्शन हम यहाँ पर लिख लेते हैं H two O two hydrogen peroxide chlorine के साथ रिएक्शन करके हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनाया और ऑक्सीजन को रिलीज कर दिया। तो स्टूडेंट यहाँ पर अब ऑक्सीजन भी है, हाइड्रोजन भी है, अब दोनों प्रॉपर्टी यहाँ पर लगाएं, क्या ऑक्सीजन का रिमूवल हो रहा है, हाइड्रोजन से ऑक्सीजन यहाँ पर हट गई है, फिर ऑक्सीजन के पास से हाइड्रोजन का रिमूव हो गया है, तो क्या यहाँ पर oxidation हो रहा है, reduction होता है, इस तरह से कंफ्यूजन होता है। तो oxidation की एक और प्रॉपर्टी आप नोट कर लीजिए, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, अगर इलेक्ट्रॉन्स की कमी आ रही है, इलेक्ट्रॉन की कमी होती है तो उसे क्या कहा जाता है? oxidation यानी कि ऑक्सीकरण कहलाता है। ऑक्सीकरण कहते हैं इलेक्ट्रॉन की कमी होना। तो इलेक्ट्रॉन की कमी यहाँ पर इक्वेशन में कहाँ हो रही है? देखिए यहाँ पर क्या थे, हाइड्रोजन परऑक्साइड। हाइड्रोजन परऑक्साइड ने क्या करा स्टूडेंट, अपने दो इलेक्ट्रॉन दे दिए, टू इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिमूव हो गए और ऑक्सीजन बन गए। क्लोरीन पर यहाँ पर ज़ीरो, इसकी जो ऑक्सी oxidation स्टेट थी वो ज़ीरो थी, लेकिन इसने क्या कर लिया, यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन ले लिए और हाइड्रोक्लोरिक एसिड में कन्वर्ट हो गया। तो यहाँ पर लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ है, दैट मीन्स क्या हुआ है, oxidation, और यहाँ पर reduction, यहाँ पर हो रहा है reduction, ये ध्यान रखिएगा। तो इलेक्ट्रॉनों का लॉस होना, इलेक्ट्रॉन की कमी होना, वो क्या होता है, oxidation हो, हो, होता है। ठीक है, क्वेश्चन में क्या पूछा है कि किस रूप में क्या कर रहा है, क्या ये एसिड के एज ए एसिड वर्क कर रहा है, एज अ बेस, या फिर एज अ रिड्यूसिंग एजेंट या oxidiser. Oxidiser also known as oxidising agent, इसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यानी कि ऑक्सीकारक भी बोलते हैं ऑक्सीडाइजर को। ठीक है, तो क्या हो रहा है अब यहाँ पर हाइड्रोजन परऑक्साइड का oxidation हो रहा है, तो जहाँ पर oxidation होता है वहाँ पर क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट। तो it acts like a reducing agent, अपचायक की तरह काम करता है हाइड्रोजन परऑक्साइड इस रिएक्शन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। इस रिएक्शन में किसका अपचयन हो रहा है, रिड्यूस, किसका reduction हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, अगर हम यहाँ लिख लेते हैं इक्वेशन को, कॉपर ऑक्साइड से रिमूव हो गई है oxygen, removal of the oxygen क्या होता है, reduction. यहाँ पर reduction यानी कि अपचयन हो रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ से ऑक्सीजन रिमूव हो गई है, निकल गई, और यहाँ पर ऐड हो गई है। एडिशन ऑफ ऑक्सीजन क्या होता है, oxidation. तो यहाँ पर क्या हो गई है, ऑक्सीजन का एडिशन हो गया, ऑक्सीकरण हो रहा है। तो इन्होंने किसका अपचयन पूछा है, तो किसका अपचयन हो रहा है, का कॉपर ऑक्साइड का। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। चलिए, जितने ज़्यादा इससे इक्वेशन की आप प्रैक्टिस करोगे, फाइंड करोगे ऑक्सी oxidation, reduction, ऑक्सीकरण और अपचयन, जितनी ज़्यादा रिएक्शन की प्रैक्टिस करोगे स्टूडेंट, उतना ज़्यादा आपको इसके जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाएंगे। तो प्रैक्टिस करिएगा। चलिए नेक्स्ट है, प्रतिक्रिया में अपचायक क्या है। In the reaction what is the reducing agent. Reducing agent find out कर लेते हैं। चलिए, ये रिएक्शन हमें यहाँ पर गिवन है। अब यहाँ पर आयरन जो, जो था सिंगल था, अब आयरन ने यहाँ पर क्या ऐड कर लिया, इलेक्ट्रो निगेटिव एलिमेंट, है ना, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट क्लोरीन को ऐड कर लिया। तो एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट क्या होता है, oxidation, ऑक्सीकरण। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है।
तो इन्होंने क्वेश्चन में क्या पूछा है कि अपचायक क्या है? तो क्या होगा अपचायक? जहाँ पर oxidation होता है वहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट मिलेगा। तो oxidation किसका हो रहा है? आयरन का। तो ये क्या हुआ? रिड्यूसिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट यानी कि अपचायक, विच परफॉर्म oxidation. तो राइट आंसर क्या हुआ? आयरन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीकरण रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें क्या होता है? Oxidation is a chemical reaction in which. अब इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं ज़्यादातर। अब हमने जो है oxidation और reduction के बारे में सब कुछ पढ़ लिया है कि किस तरह से oxidation परफॉर्म होता है और किस तरह से reduction, ऑक्सीकरण और किस तरह से अपचयन होता है। तो क्या ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण है? बिल्कुल करेक्ट, ये हम एग्जाम्पल के थ्रू देख चुके हैं। हाइड्रोजन का रिमूवल, हाइड्रोजन का त्याग करना, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। इलेक्ट्रॉनों का त्याग, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो राइट आंसर क्या हुआ? उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ द अबव। अब ये कैसे हुए, हम पिछले जो क्वेश्चन हमने अभी सॉल्व किए हैं उससे आपको ये जो है क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से oxidation परफॉर्म होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अपचयन वह रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें क्या होता है? Reduction is a chemical reaction in which addition of hydrogen, hydrogen जुड़ती है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का त्याग होता है, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनों का जुड़ना, तो हाइड्रोजन जुड़ना, ऑक्सीजन का removal, addition of electron, this all the process of reduction. आप oxidation का जस्ट अपोजिट करोगे तो आपको reduction मिल जाएगा। तो एक याद कर लीजिए, oxidation के पॉइंट्स, reduction के पॉइंट जस्ट उसके अपोजिट कर दीजिएगा तो आपको जो है reduction के प्रोसेस में क्या होता है वो समझ में आ जाएगा। Just opposite of the oxidation is reduction. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑक्सीकरण व अपचयन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? Which of the following statements is true regarding oxidation and reduction. ऑक्सीकरण में इलेक्ट्रॉनों का ग्रहण करना शामिल होता है, इलेक्ट्रॉन्स का नहीं, ये बिल्कुल रॉन्ग है। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं oxidation में, तो ये बिल्कुल रॉन्ग स्टेटमेंट है। ऑक्सीकरण में हाइड्रोजन का ग्रहण करना शामिल है। Oxidation involves a gain of hydrogen, this is wrong. Loss of hydrogen, removal of hydrogen is the oxidation. Hydrogen का निकलना ऑक्सीकरण होता है। ऑक्सीकरण में इलेक्ट्रॉनों की हानि शामिल होती है और अपचयन में इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना शामिल होता है। Oxidation involves a loss of electron, बिल्कुल correct, and reduction involve the gain of electron, ये दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट। चलिए नेक्स्ट स्टेटमेंट भी चेकआउट कर लेते हैं। ऑक्सीकरण में प्रोटॉन की प्राप्ति शामिल है, प्रोटॉन्स की प्राप्ति नो। हाइड्रोजन, एक बात आपको बता दूं कि एडिशन ऑफ हाइड्रोजन ये क्या होता है? reduction, है ना।
और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, ये क्या है? oxidation है। तो hydrogen that means what? Protons. Hydrogen नाम आ सकता है या फिर प्रोटॉन्स भी बोल सकते हैं आप इसको। तो प्रोटॉन oxidation में क्या होता है? प्रोटॉन्स का रिमूवल होता है। प्रोटॉन्स दैट मीन हाइड्रोजन का रिमूवल होता है। तो ये स्टेटमेंट भी क्या हुआ? Wrong statement. Oxidation involve the gain of proton, no, removal of proton, removal of hydrogen, so this statement is wrong. ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग है। तो राइट आंसर क्या हुआ? Option C. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले मैं आपको बता दूँ रेडॉक्स रिएक्शन क्या होती है। तो रेडॉक्स रिएक्शन क्या होती है? It is the combination of oxidation and reduction, जिसमें ऑक्सीकरण भी होता है और अपचयन भी होता है, दोनों रिएक्शन परफॉर्म होती है। Which is the combination of oxidation as well as reduction reaction. ऐसा नहीं है कि सिर्फ oxidation ही होगा, reduction भी होगा। दोनों इक्वेशन का जो कॉम्बिनेशन होता है उसे क्या कहते हैं? रेडॉक्स रिएक्शन कहते हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, समझ में आ जाएगा। रेडॉक्स रिएक्शन दोनों परफॉर्म होना चाहिए, oxidation भी और reduction भी। तो रेडॉक्स जो अभिक्रिया होती है, जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन खो देता है उसे क्या कहते हैं रेडॉक्स रिएक्शन में? तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होता है, किस में होता है? oxidation में। तो रेडॉक्स रिएक्शन में oxidation जो प्रोसेस होती है उसमें क्या होता है? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है। तो redox reaction, the species that loses electron is known as oxidation. Oxidation that means reducing agent, क्योंकि इन्होंने oxidation reduction नहीं पूछा है, यहाँ पर पूछा क्या है? एजेंट्स पूछे हैं। तो ऑक्सीडेंट होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा या रिड्यूसिंग एजेंट होगा या फिर ए एंड बी बोथ। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा स्टूडेंट? रिड्यूसिंग एजेंट अपचायक, because loss of electron is the oxidation, और जहाँ पर oxidation होता है वहाँ पर क्या होता है? रिड्यूसिंग एजेंट। तो राइट आंसर क्या हुआ? Option C. अब यहाँ पर ऑक्सीडेंट और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की बात बता दूँ, ये दोनों सेम है, नेम डिफरेंट है, बाकी सेम थिंग है, दोनों ऑक्सीकारक ही होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्सीकरण अभिक्रिया का उदाहरण है? Which of the following is an example of oxidation reaction? चीनी को पानी में घोलना, it is not a chemical equation. ध्यान रखिएगा, oxidation reaction is a chemical reaction, है ना। तो केमिकल रिएक्शन जहाँ पर होगी वहीं पर oxidation होगा। This is physical reaction.
है ना, not chemical reaction, so it is not oxidation. पानी को उबालना भी फिजिकल प्रोसेस होती है, नॉट अ केमिकल प्रोसेस, तो ये भी नहीं हो सकता। बर्फ़ को पानी में पिघलना भी फिजिकल प्रोसेस है, केमिकल प्रोसेस नहीं है। फिजिकल केमिकल प्रोसेस हम पढ़ चुके हैं। ये मैग्नीशियम धातु को हवा में जलाना एक केमिकल प्रोसेस होती है। अब ये केमिकल प्रोसेस क्या oxidation है या नहीं है ये हम पता कर लेते हैं। तो मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके मैग्नीशियम ऑक्साइड क्रिएट करेगी, ठीक है, ये रिएक्शन होती है बर्निंग ऑफ मैग्नीशियम, हवा में जलना। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, मैग्नीशियम में ऑक्सीजन का एडिशन हो रहा है ना, ऐड हो रहा है ऑक्सीजन, तो इसका मतलब क्या है, it is the oxidation reaction, ठीक है। तो कौन सी हुई oxidation की रिएक्शन, मैग्नीशियम धातु का हवा में जलना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। रेडॉक्स अभिक्रिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? Which of the following statement is true about redox reaction. तो रेडॉक्स अभिक्रिया केवल अम्लीय घोल में होती है, redox reaction perform only in acidic solution, not as well as basic solution में भी ये परफॉर्म होती है, तो this statement is wrong. Redox अभिक्रिया में ऊर्जा का स्थानांतरण होता है लेकिन इलेक्ट्रॉनों का नहीं, इसमें इलेक्ट्रॉनों का एक्सचेंज होता है, loss of electron gain of electrons होता है, तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग। रेडॉक्स अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप हमेशा अवक्षेप बनते, तो अवक्षेप हमेशा डिस्प्लेसमेंट, कौन सी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, हम रिएक्शन के टाइप्स पढ़ चुके हैं, डबल डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में हमेशा प्रेसिपिटेट बनते हैं, तो ये अवक्षेप बनते हैं, तो ये रिएक्शन, ये ऑप्शन भी रॉन्ग है। रेडॉक्स अभिक्रिया कई जैविक प्रक्रियाओं में शामिल होती है, redox reaction are involve in many biological process. जी हाँ, बहुत इजी है। फोटो सिंथेसिस की जो प्रोसेस है, प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया, ये क्या है, एक रेडॉक्स रिएक्शन है। तो राइट आंसर क्या होगा, रेडॉक्स रिएक्शन जैविक प्रक्रियाओं में भी शामिल होती है और इसके अलावा रेस्पिरेशन यानी कि श्वसन में भी रेडॉक्स रिएक्शन होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीकरण और अपचयन प्रतिक्रियाओं के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? Which of the following statement is true regarding oxidation and reduction reaction which is known as redox reaction. ऑक्सीकरण और अपचयन हमेशा एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से होती है? जी नहीं, दोनों सत, एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं होती है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होती है ये, तो ये ऑप्शन रॉन्ग है। रेडॉक्स प्रतिक्रिया में खोए गए इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या प्राप्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर होनी चाहिए। जी हाँ, इसमें इलेक्ट्रॉनों की बैलेंसिंग हो, जितने इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा उतने ही इलेक्ट्रॉन इसमें गेन भी हो जाएंगे, तो बैलेंसिंग इलेक्ट्रॉन की इसमें होती है, करेक्ट है। ऑक्सीकरण और अपचयन प्रतिक्रिया केवल गैसों में हो सकती है, तरल या ठोस में नहीं, ये तरल ठोस में भी हो सकती है, तो इट इज़ रॉन्ग. फूड हमारा जो ख़राब होता है वो oxidation के कारण ही होता है, इसलिए ठोस में भी होती है, लिक्विड में भी परफॉर्म होती है और गैस में भी परफॉर्म होती है रेडॉक्स रिएक्शंस। ऑक्सीकरण और कमी प्रतिक्रियाएं हमेशा सहज प्रक्रिया होती है और उन्हें कभी भी बाहरी ऊर्जा स्रोत की आवश्यकता नहीं होती है क्या? नहीं। oxidation और reduction जो रिएक्शन होती है स्पॉन्टेनियस नहीं होती है, they never required external energy, they require energy. बहुत सारी ऐसी रिएक्शंस होती है जिनको एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे फोटोसिंथेसिस।
फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन रेडॉक्स रिएक्शन होती है, लेकिन इसको सनलाइट यानी कि सूर्य के प्रकाश की ज़रूरत होती है। तो oxidation रिएक्शन रिक्वायर्ड एनर्जी, तो this option is also wrong. तो राइट आंसर क्या हुआ? ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जैविक रेडॉक्स प्रक्रिया का एक सामान्य उदाहरण है? Which of the following is a common example of biological redox. Biological मतलब जो बायोलॉजिकल प्रोसेस में रेडॉक्स रिएक्शन परफॉर्म होती है, जैविक प्रक्रियाओं में परफॉर्म होती है, जैसे कि फोटोसिंथेसिस हो गई, this is the redox reaction. पानी का उबलना नॉट अ केमिकल प्रोसेस। विद्युत लेपन, ये रेडॉक्स रिएक्शन का एग्जाम्पल नहीं है। It is a redox reaction but not a biological redox reaction. Neutralization not a biological. Biological photosynthesis respiration की जो प्रोसेस होती है वो बायोलॉजिकल रेडॉक्स रिएक्शन की होती है। तो स्टूडेंट फोटोसिंथेसिस की जो रिएक्शन है उसमें किस तरह से reduction और oxidation हो रहा है वो मैं आपको बता देती हूँ। कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर दोनों मिलकर क्या बनाते हैं यहाँ पर student, C six H twelve O six glucose बनता है और ऑक्सीजन रिलीज हो जाती है। तो स्टूडेंट जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसमें क्या हो गया है, ऐड ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का एडिशन हो गया है। तो ये क्या हुआ, एडिशन हो जाना हाइड्रोजन का क्या होता है, reduction होता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड का यहाँ पर reduction, reduction हुआ और वाटर जो है, वाटर से हाइड्रोजन का क्या हो गया है, रिमूवल हो गया है, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, यहाँ से हाइड्रोजन रिमूव हो गया और ऑक्सीजन ही रह गई है। तो ये क्या हो गया है, oxidation. तो इस तरह से यहाँ पर फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में oxidation और reduction दोनों परफॉर्म होते हैं। चलिए तो राइट आंसर क्या हुआ, प्रकाश संश्लेषण की जो रेडॉक्स रिएक्शन होती है बायोलॉजिकल रेडॉक्स रिएक्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा दैनिक जीवन में रेडॉक्स प्रतिक्रिया का एक सामान्य उदाहरण है? Which of the following is a common example of a redox reaction in daily life. पानी को उबालकर भाप में बनाना, इट्स अ फिजिकल रिएक्शन. पानी में नमक घोलना भी फिजिकल रिएक्शन होती है। बर्फ को पानी में पिघलना भी फिजिकल रिएक्शन होती है। रेडॉक्स रिएक्शन क्या है, केमिकल रिएक्शन है। तो लोहे पर जंग लगना it is a chemical process होती है, केमिकल रिएक्शन होती है। तो जो दैनिक जीवन में एग्जाम्पल है रेडॉक्स रिएक्शन का वो क्या होता है, लोहे पर जंग लगना। तो लोहा क्या करता है, आयरन एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन से रिएक्शन करके क्या बना लेता है, वाटर मॉलिक्यूल्स बनते हैं यहाँ पर प्लस जंग, आयरन, हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड बोलते हैं इसको। हाइड्रेटेड क्यों, एक्स का मतलब यहाँ पर ये है कि यहाँ पर जो वाटर मॉलिक्यूल फिक्स नहीं होते, यहाँ पर फिक्स नहीं होते। ये क्या है, जंग का सूत्र है, किसका, रस्ट का फॉर्मूला, रस्ट बन जाती है। तो ये जो प्रोसेस है इसमें oxidation और reduction दोनों होते हैं, रेडॉक्स रिएक्शन है। देखिए आयरन है, आयरन के साथ यहाँ पर क्या हो गया, एडिंग ऑफ ऑक्सीजन हो गया। तो एड ऑफ ऑक्सीजन क्या होता है, oxidation. और जब इसकी कंप्लीट प्रोसेस आप देखेंगे तो इसमें आयंस का लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और गेनिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रोसेस कम होती है, जो कि क्या है, रेडॉक्स रिएक्शन है, oxidation reduction है। तो इसलिए लोहे पर जंग लगना किसका दैनिक जीवन में रेडॉक्स रिएक्शन का एग्जाम्पल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। जंग का सूत्र पूछ लिया जाता है कभी कभी एग्जाम में, फॉर्मूला ऑफ द रस्ट। तो अभी हमने देखा क्या था, F E two O three dot X H two O, hydrated iron oxide which is known as rust, यानी कि जंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैल्वेनाइजेशन की प्रक्रिया में लोहे पर क्या जमा होता है? What is deposit on iron in the process of galvanization. तो लोहे पर जंग लगना जो प्रोसेस होती है रस्टिंग ऑफ आयरन, उसको बचाने के लिए गैल्वेनाइजेशन की प्रोसेस परफॉर्म की जाती है। ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें जिंक की जो है परत चढ़ाई जाती है किस पर, आयरन पर, जिससे ये क्या करता है, एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन को रिएक्शन नहीं करने देता आयरन से। तो ये प्रोसेस होती है गैल्वेनाइजेशन की, जिसमें किसका यूज़ किया जाता है, जिंक का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि रेंडिसिटी क्या होती है। तो रेंडिसिटी एक ऐसी प्रोसेस है स्टूडेंट जिसमें जो हमारा फूड है वो स्मेल करने लगता है। अब क्यों स्मेल करने लगता है, फूड में बैड स्मेल आने लगती है because of oxidation of oils and fats present in food. तो खाने में जो ऑयल्स होते हैं और वसा होती है वो क्या होती है, ऑक्सीकृत हो जाती है, जिसके कारण खाना खराब हो जाता है। तो ये जो प्रोसेस होती है इसे कहा जाता है रेंडिसिटी। तो रेंडिसिटी को किस तरह से आप कम कर सकते हो खाने की, या तो उसको रेफ्रिजरेटर में रखिए स्टोर करके, ठीक है, या फिर सनलाइट से दूर रखिए, अवे फ्रॉम सनलाइट, है ना, या फिर रिड्यूसिंग एजेंट्स का यूज़ कर सकते हैं फूड प्रोटेक्शन के लिए, या फिर पैकेजिंग जो होती है, खाने की पैकेजिंग की बात करते हैं तो उसमें नाइट्रोजन गैस को फिल कर दिया जाता है जिससे कि रेंडिसिटी की प्रॉब्लम नहीं होती। तो ये रेंडिसिटी ध्यान रखिएगा, इसमें क्या-क्या होता है और किस तरह से आप इसको अवॉइड कर सकते हो। तो चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। आलू के चिप्स को ख़राब होने से बचाने के लिए उन्हें प्लास्टिक की थैलियों में वातावरण में पैक किया जाता है। To prevent the spoilage of the potato chips they are packed in plastic bag in an atmosphere of the nitrogen gas. Nitrogen gas उसमें फिल करी जाती है जिससे कि चिप्स ख़राब ना हो, स्पॉइल ना हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ ई टू से एफ ई थ्री में परिवर्तन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो स्टूडेंट आपको बता दूं, oxidation की एक और प्रॉपर्टी है Increase of oxidation number, ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि, इसको भी क्या कहते हैं? oxidation कहते हैं। तो यहाँ एफ ई टू था, है ना, और एफ ई टू से यहाँ पर क्या हो गया? एफ ई थ्री, मतलब एक और oxidation नंबर यहाँ पर बढ़ गया, ऑक्सीकरण संख्या बढ़ गई है, तो इसे क्या कहते हैं? oxidation कहते हैं। चलिए ऑक्सीकरण संख्या जो है पता करने के लिए भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, तो चलिए हम कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं oxidation नंबर, oxidation स्टेट पता करने के लिए। K two C R two O seven में क्रोमियम की ऑक्सीकरण अवस्था बतानी, the oxidation state of chromium in K two C R two O seven. तो आपको सभी की इंडिविजुअल ऑक्सीकरण संख्या भी पता होनी चाहिए। जैसे पोटेशियम है, यहाँ पर पोटेशियम दे के रखा है, पोटेशियम की oxidation स्टेट क्या होती है स्टूडेंट? इसका एटॉमिक नंबर 19 होता है। तो इसका जब हम कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो 2 8 8 कितना हो गया है, आठ और दस अट्ठारह और एक नाइनटीन, इस तरह से इसका कॉन्फ़िगरेशन हम लिखते हैं। तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन क्या आ रहा है, एक्स्ट्रा आ रहा है, तो एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ रहा है, उसका मतलब ये इसकी oxidation नंबर कितना हुआ, प्लस वन। ज़्यादा हो रहा है तो प्लस वन, कम हो रहा है तो माइनस लगाते हैं। तो ये पोटेशियम की प्लस वन इस तरह से निकलती है। आप उसका एटॉमिक नंबर याद रख लीजिए, उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए, वहाँ से उसकी oxidation जो स्टेट है वो पता चल जाती है। उसके बाद क्रोमियम की तो पूछी है, ऑक्सीजन की निकाल लेते हैं। तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है स्टूडेंट, आठ होता है। तो इसको जब हम ब्रेक करेंगे तो टू सिक्स, तो इसका ऑक्टेट पूरा नहीं हुआ है, इसका लास्ट जो है उसमें आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए ऑर्बिट में, तो छः है। इसको कितने की रिक्वायरमेंट लग रही है, दो इलेक्ट्रॉन की, तो इसका oxidation नंबर कितना हुआ, माइनस टू। तो इस तरह से आप निकाल सकते हो। तो हमें क्रोमियम की निकालनी है, तो यहाँ पर जो पोटेशियम है, पोटेशियम दो है, oxidation नंबर इसका वन होता है, प्लस वन लिखा, क्रोमियम भी टू है, एक्स मान ली हमें पता नहीं, ऑक्सीजन की भी निकालना है, सेवन है, माइनस टू होती है और कुछ भी नहीं, यहाँ पर कुछ भी चार्ज नहीं है, दैट मीन्स यहाँ पर क्या होगा, ज़ीरो। तो ये टू, ये हो जाएगा plus two x, seven to ज़ा फोर्टीन, ज़ीरो, फोर्टीन में से टू माइनस करेंगे, यहाँ पर कितना मिलेगा, ट्वेल्व एक्स, ट्वेल्व उधर चला जाएगा, टू से डिवाइड करेंगे, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। तो ऑक्सीजन कितनी, तो क्रोमियम की oxidation स्टेट, oxidation नंबर कितना आया, प्लस सिक्स। तो इस तरह से आपको एग्जाम में निकालने के लिए आए तो आप निकाल सकते हो। इसके लिए आपको एटॉमिक नंबर और उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे बनाई जाती है वो याद होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किसमें क्लोरीन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस वन है, in which of the oxidation state of chlorine is plus one. तो जिंक क्लोराइड की अगर हम बात कर, करें Z N C L two, तो इसमें जिंक की कितनी होती है, जिंक का थर्टी होता है, जिसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालेंगे तो इसका जो oxidation नंबर आएगा वो कितना आएगा स्टूडेंट, प्लस टू आएगा, ठीक है।
तो यहाँ पर आपको क्लोरीन की पूछी है तो ये जिंक की plus two plus two chlorine की एक्स मान ली और कोई चार्ज नहीं है इसलिए ज़ीरो, ये उधर जाएगा माइनस टू हो जाएगा तो two x is equal to minus two, two से टू कैंसिल, तो x is equal to minus one. तो यहाँ पर क्लोरीन की जो oxidation स्टेट निकली वो कितनी निकली, माइनस वन, लेकिन यहाँ पर प्लस वन के लिए पूछा तो ये ऑप्शन हमारा रॉन्ग हो गया। क्लोरीन, क्लोरीन की अगर निकालें तो क्लोरीन की कितनी निकलेगी, इज इक्वल टू ज़ीरो कर देंगे हम, तो two into x is equal to zero, तो यहाँ पर ज़ीरो निकलेगी। एक्स की वैल्यू कितनी आई, ज़ीरो, तो ये इसकी कितनी आई, ज़ीरो, तो वो भी नहीं है, ये भी रॉन्ग है। हाइपोक्लोरस अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक एसिड की निकाल, हाइपोक्लोरस एसिड क्या होता है, एच ओ सी एल, इसमें निकाल लेते हैं, हाइड्रोजन की प्लस वन होती है, ऑक्सीजन की अभी हम निकाली माइनस टू, क्लोरीन की एक्स एज्यूम कर लेते हैं क्योंकि क्लोरीन की पूछी है, यहाँ हो जाएगा minus one is equal to zero, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई, प्लस वन, तो इसमें मिली है हमें plus one oxidation state chlorine की, ये करेक्ट होगा। हाइड्रोक्लोरिक एसिड की भी चेक कर लेते हैं, plus one plus x is equal to zero, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई, माइनस वन, तो इसमें कितनी होती है, माइनस वन, तो ये रॉन्ग ऑप्शन हो जाएगा। प्लस वन पूछिए तो हाइपोक्लोरस अम्ल जो होता है एच ओ सी एल, इसकी oxidation स्टेट कितनी है, इन सभी में प्लस वन होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किसी रासायनिक अभिक्रिया में अपचयन से गुजरने वाले तत्व की ऑक्सीकरण अवस्था क्या होती है? What happen to the oxidation state of an element that undergoes reduction in a chemical reaction. तो oxidation स्टेट का क्या होता है, जब reduction होता है, तो ध्यान रखिए मैंने अभी आपको बताया था कि oxidation का मतलब ये है कि जो oxidation नंबर है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, तो वो oxidation होता है। और reduction में हमेशा क्या होता है स्टूडेंट, ध्यान रखिएगा, oxidation नंबर डिक्रीज होता है, कम होता है। तो यहाँ पर reduction का पूछा है, तो reduction में क्या होगा, ऑक्सीकरण संख्या घटती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किसी तत्व की मूल अवस्था में ऑक्सीकरण संख्या होती है, the oxidation number of an element in its elemental state. Elemental state मतलब जैसे ऑक्सीजन, क्लोरीन, इसमें जो इसकी एलिमेंटल स्टेट में अगर oxidation नंबर आप निकालोगे, जैसे ऑक्सीजन का मैं निकालती हूँ, कैसे निकालेंगे, टू ऑक्सीजन है, एक्स मान ली, कुछ भी चार्ज नहीं है, ज़ीरो, तो कितना निकलेगा, हमेशा ज़ीरो ही आएगी। तो एलिमेंटल स्टेट मतलब उसकी जो मूल अवस्था होती है किसी भी तत्व की, उसमें उसकी oxidation नंबर हमेशा कितना मिलेगा आपको, ज़ीरो ही मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। सल्फ्यूरिक एसिड में सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था आपको बतानी है, oxidation of the sulphur in sulphuric acid. तो हाइड्रोजन की कितनी होती है, प्लस वन, सल्फर की पूछी है, एक्स एज्यूम कर लेते हैं। ऑक्सीजन की कितनी होती है, माइनस टू, फोर ऑक्सीजन है, कोई चार्ज नहीं है इसके ऊपर इसलिए ज़ीरो इक्वल रख देंगे। तो two plus x four two ज़ा minus eight is equal to zero, ये हो जाएगा minus six is equal to zero, तो एक्स की वैल्यू कितनी मिलेगी, प्लस सिक्स। तो इसमें सल्फर की ऑक्सीकरण स्टेट कितनी है, प्लस सिक्स है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
इसमें आपको लोहे की ऑक्सीकरण अवस्था बतानी है, oxidation state of iron in this. तो कैसे निकालेंगे? आयरन की पूछिए, इसकी हम एक्स एज्यूम कर लेते हैं, प्लस ये सिक्स है, ब्रैकेट में क्या क्या है, टू हाइड्रोजन की प्लस वन होती है, प्लस ऑक्सीजन की माइनस टू होती है, ठीक है, इज इक्वल टू, अब यहाँ पर प्लस टू का मतलब पूरे कंपाउंड के ऊपर प्लस टू चार्ज, मतलब हम हमेशा अभी ज़ीरो पुटअप कर देते हैं, पर अब ज़ीरो पुट नहीं करना, हमको प्लस टू पुटअप करना है, क्योंकि प्लस टू यहाँ पर दे के रखा है, प्लस टू के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इसने क्या कर दिए हैं, डोनेट कर दिए हैं, इसलिए प्लस टू आ जाएगा यहाँ पर। तो एक्स इसका मल्टीप्लाई करेंगे टू, ये माइनस का two is equal to plus two, two minus two zero, six into zero कितना होगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो x plus zero is equal to plus two, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई, प्लस टू। तो यहाँ पर आयरन की जो oxidation नंबर है, oxidation स्टेट है, वो कितनी है स्टूडेंट, प्लस टू। तो इस तरह से अगर आपको चार्ज वाले नंबर दे दिए जाए तो वो भी, अगर प्लस चार्ज दिया तो यहाँ पर प्लस में रखना है, माइनस चार्ज दिया तो माइनस में वैल्यू पुटअप करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्सीकारक एवं अपचायक दोनों है। इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में स्टूडेंट पूछे जाते हैं, ऑक्सीकारक कौन सा है, अपचायक कौन सा है, दोनों की तरह कौन काम करता है। तो ध्यान रखिएगा, इस तरह के क्वेश्चन भी आपको करना है। Which of the following is both oxidising and reducing agent. तो hydrogen peroxide act as a oxidising as well as reducing agent, ये आपको लर्न करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ ऑक्सीकारक और अपचायक दोनों की तरह प्रयुक्त होता है? तो हाइड्रोजन परऑक्साइड तो था ही था, इसके अलावा sodium sulphide, sodium nitrate, sodium thiosulphate या फिर सोडियम नाइट्राइट। तो sodium nitrite act as a both oxidising and reducing agent, अपचायक और ऑक्सीकारक दोनों की तरह ये काम करता है। इसका फॉर्मूला मैं आपको बता देती हूँ, N A N O two, sodium nitrite, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन कार्य कर सकता है, हाइड्रोजन एक्ट एज केवल ऑक्सीकारक, केवल अपचायक या दोनों की तरह? तो राइट आंसर होगा दोनों की तरह, क्योंकि हाइड्रोजन क्या करता है, दोनों तरह की oxidation स्टेट शो करता है, प्लस वन भी और माइनस वन भी, इसलिए ये ऑक्सीकारक और अपचायक दोनों की तरह कार्य कर सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया में ऑक्साइड नहीं बनाता है? Which one of the following does not form oxide in the reaction of oxygen. तो स्टूडेंट सारी जो मेटल्स होती हैं ना, वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके मेटल ऑक्साइड बना लेती हैं, लेकिन कुछ मेटल्स ऐसी होती है जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन नहीं करती है, उन्हें कहा जाता है क्या, नोबल मेटल्स। तो नोबल मेटल्स कौन-कौन सी होती हैं? गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम, ये क्या होती है, नोबल मेटल्स होती है। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, सोना भी और चांदी भी, मतलब ए और सी दोनों करेक्ट होंगे। ये ऑक्सीजन के साथ ऑक्साइड नहीं बनाती है because they are noble metals. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे प्रबल ऑक्सीकारक एजेंट क्या है? Which of the following is the most powerful oxidising agent. तो इन सभी में ये क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिव सीरीज जो है उसी के सदस्य हैं। तो इन सभी में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन सा होता है स्टूडेंट, फ्लोरीन होता है, इसलिए सबसे पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पोटेशियम परमैंगनेट का उपयोग पानी को शुद्ध करने के लिए किया जाता है, क्यों? पानी को शुद्ध करने के लिए हमेशा किसका उपयोग किया जाता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का यूज़ किया जाता है। और पोटेशियम परमैंगनेट क्या है? एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। इसका फॉर्मूला होता है K M N O four. This is potassium permanganate which is act like oxidising agent, ऑक्सीकारक की तरह कार्य करता है। और ये क्या करता है, जितनी भी इम्प्योरिटीज़ होती है वाटर में प्रेजेंट होती है, कौन कौन सी होती है? मैग्नीशियम की इम्प्योरिटीज़, आयरन और भी इम्प्योरिटीज़ होती है, इनके साथ रिएक्शन करके एक सॉलिड पोर्शन बना लेता है और ये वाटर के साथ रिएक्शन करके क्या कर लेती है, कन्वर्ट कर देती है इम्प्योरिटीज़ को एक सॉलिड पोर्शन में, सॉलिड भाग में कन्वर्ट कर देती है और इस तरह से वाटर को क्या हो जाता है, प्यूरिफाई हो जाता है, पानी को शुद्ध कर देती है। तो पोटेशियम परमैंगनेट किसकी तरह कार्य करता है, क्योंकि ये क्या है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। हमेशा पानी को शुद्ध करने के लिए ऑक्सीडाइजिंग, जैसे ब्लीचिंग पाउडर भी है, ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ भी किया जाता है, ये भी एक क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ही है। तो स्टूडेंट ये थी हमारी आज की oxidation और reduction की क्लास, यानी कि ऑक्सीकरण और अपचयन की क्लास। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। और अगर इस क्लास से रिलेटेड और भी कुछ डाउट अगर आपके पास हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। ये आपकी जो ये डाउट है जो आप कमेंट सेक्शन में लिखोगे, ये आपकी नेक्स्ट केमिस्ट्री की जो भी क्लास रहेगी उसमें क्लियर कर दिए जाएंगे। तो डाउट ज़रूर लिखिएगा, पढ़िएगा। स्टूडेंट आपको एक बात और बता दूं कि अगर आप ये जो टॉपिक है चैनल से कंप्लीट करने के बाद, मेरे पढ़ाने के बाद आपके पास जो भी टेक्स्ट बुक है, जो भी बुक्स है, उससे इसके क्वेश्चंस करिए। डाउट्स ऑब्वियसली क्रिएट होंगे ही होंगे, जो भी डाउट्स होंगे वो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। नेक्स्ट क्लास जो है केमिस्ट्री की, उसमें आपके जो डाउट्स हैं क्लियर कर दिए जाएंगे। तो स्टूडेंट चैनल पर अगर नए हो अभी भी आप, तो सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।